हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, हम पढ़ रहे हैं daily 25 idiom and phrases और आज का जो हमारा पहला idiom है to count the chickens before they are hatched means to anticipate gain prematurely before time, मतलब समय से पूर्व ही फल की आशा करना, उसको हम बोलते हैं to count the chickens before they are hatched. यहाँ पे एक वर्ड है एंटीसिपेट। एंटीसिपेट का मतलब होता है पूर्वानुमान लगाना, पूर्वानुमान लगाना जिसको हम बोलते हैं भविष्यवाणी करना। तो इसके ये जो वर्ड हैं इसके सिनोनिम हो जाएंगे foresee, F O R S double E, foresee, predict या फिर फोरकास्ट भी हो सकता है। इन सभी का मतलब यही होता है कि पूर्वानुमान लगाना या फिर हम बोलते हैं भविष्यवाणी करना। एंटीसिपेट के ये सभी सिनोनिम हैं। अब इस idiom को हम याद कैसे रखेंगे? To count the chickens before they are hatched. Hatch का मतलब होता है अंडे देना या फिर अंडे सेना। जो हैन होती है, जो मुर्गी होती है, वो जब अंडे देती है, जब अंडे सेती है, उसको हम बोलते हैं हैच। और उसके अंडे से क्या निकलते हैं? चूजे निकलते हैं। तो to count the chickens before they are hatched मतलब उस अंडे से चूजे निकले नहीं, चिकन्स निकले नहीं। चिकन्स का मतलब होता है चूजा, जो मुर्गी के बच्चे होते हैं उसको बोलते हैं चिकन्स। तो अंडे से चिकन्स निकले नहीं, मतलब चूजे निकले नहीं, और पहले से ही काउंट करना शुरू कर दिया। टू काउंट द चिकन्स मतलब कि उस चिकन को काउंट करना शुरू कर दिया बिफोर they are hatched, अंडे से निकले बगैर, मतलब to anticipate gain prematurely before time, मतलब समय से पूर्व ही उसको काउंट करना शुरू कर दिया उस अंडे से निकले बिना, मतलब समय से पूर्व ही फल की आशा करना शुरू कर दिया गया। समय से पूर्व ही फल की आशा करना, उसको बोलते हैं to count the chickens before they are hatched. Next idiom है to cross one's P's, to cross one's T's and dot one's I's. इसका मतलब होता है टू मेक माइनर चेंजेस, मतलब मामूली बदलाव करना, उसको बोलते हैं to cross one's T's and dot one's I's. अब हम इस idiom को याद कैसे रखेंगे? टू क्रॉस वंस टीज मतलब कि टी बना हुआ है, टी बना हुआ है ऐसे, टी ऐसे बनाते हैं, टी ऐसे बना हुआ है। अब इसको क्या कर दिया गया कि इस टी के ऊपर वाली लाइन को इरेज कर दिया गया, इस टी के ऊपर वाली लाइन को ऐसे इरेज कर दिया गया और इसको आई बना दिया गया, इसको ऐसे यहाँ पे डॉट दे के आई बना दिया गया। इसका मतलब ये हो गया कि माइनर चेंज किया गया है। पहले क्या बना था, टी बना था, अब इसके ऊपर की लाइन को हटाकर यहाँ पे डॉट बना दिया गया। तो to cross one's T's and dot one's I's मतलब टू टेक माइनर चेंजेस, मामूली बदलाव करना। I hope आपको ये idiom समझ में आ गई होगी और आप इसको इस तरीके से याद रख सकते हैं। नेक्स्ट idiom है to gild the pill. To gild the pill का मतलब होता है to cover an unpleasant thing by a pleasant one, मतलब अप्रिय वस्तु को प्रिय वस्तु से ढकना, उसको हम बोलते हैं टू गिल्ड द पिल। अब हम इस idiom को याद कैसे रखेंगे कि गिल्ड का मतलब होता है परत चढ़ाना, गिल्ड का मतलब होता है परत चढ़ाना और पिल का मतलब होता है दवा की गोली। तो जो दवा की गोली होती है उसको हम बोलते हैं पिल। तो किसी कड़वी दवा की गोली पर चीनी या फिर कोई दूसरी जो मीठी चीज़ हो उसकी परत चढ़ा दी जाए, जिससे कि वो क्या हो, निगलने में उसको आसानी हो, उस दवा को निगलने में आसानी हो, वो कड़वी ना लगे। इसका मतलब ये हो गया कि वो जो अप्रिय वस्तु है, मतलब दवा जो होती है वो कड़वी होती है, तो कड़वी वस्तु को प्रिय वस्तु से ढक देना, कड़वी वस्तु को, कड़वी चीज़ को मीठी चीज़ से ढक देना, मतलब अप्रिय वस्तु को प्रिय वस्तु से ढक देना, उसको हम बोलते हैं टू गिल्ड द पिल, मतलब to cover an unpleasant thing by a pleasant one, अप्रिय वस्तु को प्रिय वस्तु से ढक देना। नेक्स्ट idiom है to go with tail between the legs means behave cowardly, कायरतापूर्ण व्यवहार करना या फिर दुम दबाकर भागना, उसको हम बोलते हैं to go with tail between the legs. तो जो डॉग होते हैं, जो कुत्ते होते हैं, वो क्या करते हैं कि जब वो भागते हैं, जब वो भागते हैं तो दुम दबाकर भागते हैं। दुम दबाकर भागना मतलब क्या कि वो अपने दोनों लेग के बीच में अपने टेल को फंसा लेते हैं और उसके बाद वो भागते हैं, उसी को हम बोलते हैं दुम दबा दुम दबाकर भागना, मतलब to go with tail between the legs, भागना लेकिन कैसे, दो लेग के बीच में अपनी पूंछ फंसा कर भागना। तो डॉग ऐसे ही भागते हैं, मतलब हो जाएगा बिहेव कावर्डली, कायरतापूर्ण व्यवहार करना या फिर दुम दबाकर भागना।
नेक्स्ट है to have gift of the gab, मतलब art of art of speaking, बोलने की कला, उसको हम बोलते हैं to have gift of the gab. किसी को गिफ्ट मिला है गैब करने का, बोलने का, आर्ट ऑफ स्पीकिंग मिली है, बोलने की कला मिली है, गॉड से मिली है। To have gift of the gab मतलब हो जाएगा आर्ट ऑफ स्पीकिंग, बोलने की कला। नेक्स्ट है टच एंड गो, इसका मतलब होता है रिस्की, खतरनाक। टच एंड गो का मतलब होता है रिस्की, खतरनाक। बहुत सारे ऐसे भी गेम होते हैं जिसमें हम क्या करते हैं कि सामने वाले को टच करते हैं और वो भागता है। तो सामने वाले को टच किया, अब उसने भागना शुरू कर दिया, तो वो गेम क्या होता है, बहुत ही रिस्की होता है, बहुत ही खतरनाक होता है। इस idiom को हम ऐसे याद रख सकते हैं। टच एंड गो का मतलब बहुत सारे ऐसे गेम होते हैं जिसमें हम क्या करते हैं कि सामने वाले को टच करते हैं और वो भागना शुरू कर देता है। जैसे खो खो होता है, खो खो में क्या होता है कि चार या पाँच पर्सन ऐसे बैठे रहते हैं और चार या पाँच पर्सन ऐसे बैठे रहते हैं और दो पर्सन भागते रहते हैं। एक पर्सन यहाँ पे भागता है और एक पर्सन यहाँ पे भागता है। तो ये वाला पर्सन इसके पीछे भागता है और ये पर्सन क्या करता है कि किसी को भी टच करता है। जैसे ही टच करता है तो ये वाला पर्सन भागना शुरू कर देता है, ये वाला पर्सन भागना शुरू कर देता है और ये जो पर्सन पीछे था, ये जिसने टच किया वो वहाँ जाके बैठ जाता है। तो टच एंड गो का मतलब हो जाएगा रिस्की, खतरनाक। नेक्स्ट है टू हैंग फायर, इसका मतलब होता है टू रिमेन अनसॉल्व्ड, अनसुलझा रह जाना, उसको हम बोलते हैं hang fire. Next to keep one's fingers crossed, to keep one's fingers crossed मतलब to wait expectantly, to wait expectantly मतलब उत्सुकता से प्रतीक्षा करना, उसको हम बोलते हैं to keep one's fingers crossed. किसी का आप वेट कर रहे हैं और अपना फिंगर आप क्रॉस करके किसी का वेट कर रहे हैं, इसका मतलब किसी का आप वेट तो कर रहे हैं लेकिन उत्सुकता से कर रहे हैं। To keep one's fingers crossed का मतलब हो जाएगा to wait un to wait expectantly, मतलब उत्सुकता से प्रतीक्षा करना। नेक्स्ट है to lie in the bed one has made means to reap the benefits of one's acts, मेहनत का फल पाना, उसको हम बोलते हैं to lie in the bed one has made. तो किसी पर्सन ने क्या किया है कि बेड बनाया, किसी पर्सन ने बेड बनाया और वो क्या कर रहा है कि अपने ही बनाए हुए बेड पे लाई कर रहा है, अपने ही बनाए हुए बेड पे लाई कर रहा है मतलब लेट रहा है। और वो जो बेड उसने बनाया है इसका मतलब कि वो उसके मेहनत का फल है, तभी तो वो उस पर लेट रहा है। तो to lie the bed one has made To lie in the bed, वो बेड पे लेटा है, वन हैज़ मेड, जो उसने बनाया है। इसका मतलब to reap the benefit of one's acts, मतलब मेहनत का फल पाना। उसने जो भी मेहनत किया है वो उसका फल पा रहा है। इस idiom को हम ऐसे याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है to make hay. To make hay while the sun shines means to seize the opportunity at the right time, मतलब अवसर का लाभ उठाना या फिर बहती गंगा में हाथ धोना, उसको हम बोलते हैं to make hay while the sun shines. अगर हम इस हे, ये जो वर्ड है इसको हम अलग से बात करेंगे तो इसका मतलब होता है भूसा। एच ए वाई हे, हे का मतलब होता है भूसा। नेक्स्ट है to put all eggs in one basket means to risk all money in one enterprise, मतलब सारा पैसा एक उद्योग में लगाने का खतरा उठाना, उसको हम बोलते हैं to put all eggs in one basket means to risk all money in one enterprise. तो किसी ने क्या किया कि अपना पूरा एग एक बास्केट में डाल दिया, अपना पूरा पैसा एक उद्योग में लगा दिया। तो अगर अपना पूरा पैसा उसके पास जित-, जितना भी पैसा है उसने अपने एक धंधे में लगा दिया, इसका मतलब कि वो खतरा मोल ले रहा है। पता नहीं उसको उस उद्योग में, उ-, उस उद्योग में उसको प्रॉफिट होगा या नहीं होगा, उसका उद्योग चलेगा या नहीं चलेगा। तो to put all eggs in one basket का मतलब होता है to risk all money in one enterprise, अपना पूरा पैसा एक इंटरप्राइज में लगाना, एक, एक उद्योग में लगाना और रिस्क उठाना। नेक्स्ट है to put a spoke in one's wheel means to create hindrance, बाधा डालना, उसको हम बोलते हैं to put a spoke in one's wheel. इस idiom को हम याद कैसे रखेंगे? स्पोक का मतलब होता है सीढ़ी का डंडा, स्पोक का मतलब होता है सीढ़ी का डंडा। तो अगर सीढ़ी का डंडा इन वंस व्हील, व्हील का मतलब होता है जो गाड़ी की व्हील होती है, जो पहिया होता है उसको बोलते हैं। तो स्पोक सीढ़ी के डंडे को अगर गाड़ी के पहिए में डाल दिया जाए, इसका मतलब ये है कि बाधा डाला जा रहा है, हिंड्रेंस डाला जा रहा है, मतलब बाधा डाली जा रही है। To put a spoke in one's wheel, spoke को किसी के व्हील में डाल दिया गया, इसका मतलब बाधा डाली जा रही है, रुकावट पैदा की जा रही है। टू क्रिएट हिंड्रेंस, बाधा डालना। हिंड्रेंस का मतलब होता है बाधा या फिर रुकावट। नेक्स्ट है टेंटर हुक्स मीन्स होता है वेरी टेंस एंड एंग्जियस, बहुत चिंतित, उसको हम बोलते हैं टेंटर हुक्स। नेक्स्ट है यूटोपियन स्कीम। यूटोपियन स्कीम का मतलब होता है एन अनरियलिस्टिक गुड स्कीम, अच्छी किंतु अव्यावहारिक योजना, अनरियलिस्टिक गुड स्कीम। कोई भी स्कीम ऐसी, कोई भी स्कीम अच्छी तो है लेकिन वो प्रैक्टिकल नहीं है, रियलिस्टिक नहीं है, अनरियलिस्टिक है, अव्यावहारिक है, उसको हम बोलते हैं यूटोपियन स्कीम। तो सर थॉमस मोर ने क्या किया था कि 1516 में यूटोपिया नामक एक उपन्यास लिखा था। इसमें काल्पनिक रूप से एक आदर्श समाज का वर्णन किया गया था। उसमें उन्होंने क्या किया था कि एक आदर्श समाज का वर्णन किया था। तो वहीं से ये idiom आया है। यूटोपियन स्कीम का मतलब हो जाएगा एन अनरियलिस्टिक गुड स्कीम, मतलब अच्छी किंतु अव्यावहारिक योजना जो कि रियलिस्टिक ना हो। नेक्स्ट है अफिल टास्क। अफिल टास्क का मतलब होता है वेरी डिफ़िकल्ट टास्क, कठिन कार्य को हम बोलते हैं अफिल टास्क। नेक्स्ट idiom है ups and downs means change in fortune, भाग्य का उतार चढ़ाव, उसको हम बोलते हैं अप्स एंड डाउन्स। तो सभी के लाइफ में, सभी के लाइफ में अप्स एंड डाउन्स आता है, उतार चढ़ाव आता है। तो अप्स एंड डाउन्स का मतलब क्या हो जाएगा? चेंज इन फॉर्च्यून, मतलब भाग्य का उतार चढ़ाव। फॉर्च्यून का मतलब होता है भाग्य और अनफॉर्च्यून का मतलब होता है दुर्भाग्य। इसका अपोजिट हो जाएगा फॉर्च्यून का, फॉर्च्यून का अपोजिट अनफॉर्च्यून। नेक्स्ट है up to the mark means as good as should be, उच्च स्तर का, उसको हम बोलते हैं up to the mark. Next है under one's nose means in front of eyes, आंखों के सामने। अगर कोई चीज़ आपके नोज़ के सामने है मीन्स कि वो आपके आंखों के भी सामने है। कोई चीज़ अगर आपके नोज़ के सामने है, अंडर वंस नोज़, या फिर आपके नोज़ के नीचे है, तो इसका मतलब कि वो आपके आंखों के भी सामने है। तो अंडर वंस नोज़ मीन्स हो जाएगा इन फ्रंट ऑफ आइज़, आंखों के सामने। नेक्स्ट अगली कस्टमर। अगली कस्टमर मीन्स होता है हॉस्टाइल पर्सन, झगड़ालू मनुष्य को बोलते हैं अगली कस्टमर।
ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल का अपोजिट होता है अगली। तो एक ऐसा कस्टमर जो कि बहुत ही अगली है, मतलब बहुत ही बेकार है, बहुत ही बुरा है। अगर वो बहुत ही बुरा है इसका मतलब वो हॉस्टाइल पर्सन है। वो शॉपकीपर के पास जाएगा, किसी भी शॉप पे जाएगा और वो हमेशा झगड़ा ही करता रहेगा। अगली कस्टमर मतलब हॉस्टाइल पर्सन, झगड़ालू मनुष्य। नेक्स्ट है under the auspices of, means under the patronage of, किसी के संरक्षण में, उसको हम बोलते हैं अंडर द ऑस्पिसेज ऑफ। तो यहाँ पे जो वर्ड लिखा हुआ है ऑस्पिसेज, ये नाउन है, और यहाँ पे जो वर्ड लिखा हुआ है पैट्रोनेज, ये भी नाउन है। इन दोनों का मतलब होता है संरक्षण, आश्रय, शरण, उसको हम बोलते हैं ऑस्पिसेज या फिर पैट्रोनेज। ये एक दूसरे के सिनोनिम है, ऑस्पिसेज और patronage. Next, under lock and key, इसका मतलब होता है इन सेफ कस्टडी, पूरी सुरक्षा में, उसको हम बोलते हैं अंडर लॉक एंड की। तो कोई भी सामान अगर लॉक कर दी गई है और की आपके पास है, इसका मतलब इन सेफ कस्टडी, वो सेफ कस्टडी में है, पूरी सुरक्षा में है। अंडर लॉक एंड की, कोई सामान लॉक, किसी सामान को लॉक कर दिया गया है, लॉकर में रख दिया गया है और उसका की आपके पास है, इसका मतलब इन सेफ कस्टडी में है, वो पूरी सुरक्षा में है। नेक्स्ट है up to date. Up to date का मतलब होता है लेटेस्ट, नवीनतम। तो हमें से, हमें हमेशा क्या होना चाहिए, अप टू डेट होना चाहिए। अप टू डेट होना चाहिए मतलब जो भी चीज़ें नई नई आती हैं उसको हमें हमेशा सीखते रहना चाहिए। नेक्स्ट है under the sun. Under the sun का मतलब होता है एनीवेयर इन द वर्ल्ड, मतलब संसार में कहीं भी। तो सन, सन की जो रोशनी होती है वो पूरे पृथ्वी पर पड़ती है। तो अगर आप पूरे पृथ्वी में, पूरे, पूरे पृथ्वी में कहीं पे भी हैं तो उसकी जो लाइट है वो आपके ऊपर पड़ेगी और आप सन के नीचे रहेंगे ही। तो अंडर द सन मतलब एनीवेयर इन द वर्ल्ड, आप संसार में कहीं भी रहें, सन की जो लाइट है वो आपके ऊपर पड़ेगी और आप सन के नीचे तो हैं ही। तो अंडर द सन का मतलब हो जाएगा एनीवेयर इन द वर्ल्ड, संसार में कहीं भी। नेक्स्ट है अंडर अ क्लाउड, मतलब टू बी अंडर सस्पिशियन, संदेह के घेरे में, उसको हम बोलते हैं अंडर द क्लाउड। यहाँ पे जो वर्ड है सस्पिशियन, ये जो वर्ड है सस्पिशियन, ये नाउन है।
इसका मतलब होता है शंका, संदेह, संशय। और अगर हम बात करें suspicious, S U S P I C I O U S, suspicious, ये एडजेक्टिव होता है, ये वर्ड एडजेक्टिव होता है। क्यों? क्योंकि इसके लास्ट में ओ यू एस आया है। कोई भी वर्ड जिसके लास्ट में ओ यू एस आता है वो एडजेक्टिव होता है। तो सस्पिशियस नाउन है और सस्पिशियस एडजेक्टिव है। नेक्स्ट है वैकेंट फ्रीवॉलिटीज़। वैकेंट फ्रीवॉलिटीज़ का मतलब होता है यूजलेस इंजॉयमेंट्स, व्यर्थ का मनोरंजन, उसको हम बोलते हैं वैकेंट फ्रीवॉलिटीज़। नेक्स्ट है वाई विद। वाई विद का मतलब होता है कम्पीट, स्पर्धा करना, उसको हम बोलते हैं वाई विद। वैसे ये जो वर्ड वाई है, V I E, V I E, इसका ही, इसका मतलब ही होता है स्पर्धा, इसका मतलब ही होता है स्पर्धा करना। तो वाई विद का मतलब हो जाएगा टू कम्पीट, स्पर्धा करना। फ्रेंड, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।